नमस्कार। एक अक्टूबर से राष्ट्रीय जनता दल जो है स्मार्ट मीटर के बढ़ते बिल से जो बिहार के लोग परेशान हैं, उसके खिलाफ हम सब लोग जो हैं आंदोलन करने जा रही है और लगातार बिहार के लोग बढ़ते बिजली के दर से, बिल से परेशान हैं। इसलिए पार्टी ने निर्णय लिया है कि एक अक्टूबर से हम लोग हर प्रखंड में आंदोलन करेंगे। और आप सब लोगों को बताना चाहते हैं कि लोग जो हैं काफ़ी परेशान हैं। ये बिहार के हर एक घर का मामला है। हर लोग जो हैं इससे बिहार के लोग परेशान हैं। बिहार में सबसे महंगा बिजली मिलता है पूरे देश में, ये आप लोगों को बताना चाहते हैं। और लगभग दो करोड़ उपभोक्ता हैं, दो करोड़ कंज्यूमर हैं और जो स्मार्ट मीटर जो लगा है वो पचास लाख कंज्यूमर तक ही लगा है। अभी डेढ़ करोड़ और बाकी है और मात्र पचास लाख कंज्यूमर तक ये पहुंचा है ये मीटर, स्मार्ट मीटर। और लगातार जो है शिकायतें आ रही हैं, लोग परेशान हैं कि बिजली का जो बिल है वो काफ़ी तेज़ भाग रहा है। और सही में अगर बताया जाए तो ये स्मार्ट मीटर नहीं, ये चीटर मीटर है। और ये चीटर मीटर जो है चीट कर रहा है और सरकार के लोग चुपचाप बैठ के तमाशा देख रहे हैं। लोगों के परेशानियों को एड्रेस करने के बजाय, उनके निपटारे के बजाय, उनकी शिकायतों को देखने के बजाय, बढ़ते बिल को देखने के बजाय लोगों का माखौल उड़ा रहे हैं जो लोग सत्ता में बैठे हैं। हम आप सब लोगों को बताना चाहते हैं जो बी ई आर सी है, बिहार इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन, और C E R C, central electricity regulatory commission, इसमें है कि आप इलेक्ट्रॉनिक मीटर भी लगा सकते हैं, आप स्मार्ट मीटर भी लगा सकते हैं, लेकिन कोई इसमें कंपल्शन नहीं है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि आपको स्मार्ट मीटर ही लगाना है। और प्रदेशों में इलेक्ट्रॉनिक मीटर लगे हुए हैं, वहाँ हम लोगों को शिकायतें नहीं मिलती हैं। ये स्मार्ट मीटर नहीं, ये स्मार्ट चीटर है, ये चीटर मीटर है। लोग जो है काफ़ी परेशान हैं और लगातार जो है शिकायतें हो रही हैं और इसमें साफ तौर पे कोई कंपल्शन नहीं था लगाने का। और दुर्भाग्य की बात है कि सोचना पड़ेगा कि 20 सालों में बिहार सरकार ने तीन बार मीटर बदला है।
आखिर क्यों? ये सवाल जो है खरा उठता है। 20 सालों में तीन बार मीटर बदलने की क्या आवश्यकता है? ये क्या खेल हो रहा है बिजली विभाग में, ये लोग जानना चाहते हैं। और बार बार जब ये मीटर बदला जाता है तो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो चेंज होता है। ये पैसा जो है आप लोगों की जेब से आता है। सरकार जो है आप लोगों का जेब काटने का काम कर रहा है और लगातार 20 सालों में तीन बार मीटर बदला जा रहा है। ये अद्भुत है। आप सब लोगों को बता दें कि जब ग्राहक खुश नहीं है, जो कंज्यूमर जो है वो खुश नहीं है स्मार्ट मीटर से, सरकार कह रही है कि सही बिल जा रहा है, फालतू का जो बिजली खर्च होता था उसको बचाने के लिए किया जा रहा है, लेकिन जो कंज्यूमर है, जो उपभोक्ता है, वो कह रहे हैं कि बिजली बड़ी तेज चल रही है, बिजली का बिल जो है बड़ा तेज भाग रहा है। तो कहीं ना कहीं से जो असंतुष्ट जो हमारे कंज्यूमर हैं सवाल उठा रहे हैं, तो आखिर ये चेक करेगा कौन? मीटर जो है, मान लीजिए कहीं भी आप देखिएगा कि कोई शिकायत होती है मार्केट में, कोई उपभोक्ता जाता है वहाँ जो है बिलों का शिकायत आता है या नाप तोल में शिकायत आता है, तो बिहार सरकार के पास जो है माप तोल विभाग है, वहाँ थर्ड पार्टी है, वहाँ इन चीज़ों का निपटारा होता है। जो ग्राहक है या जो सामान बेचने का काम करते हैं उनके लिए ये सारा व्यवस्था है। लेकिन अगर बिहार सरकार कह रही है कि स्मार्ट मीटर सही चल रहा है, उपभोक्ता कह रहे हैं कि स्मार्ट मीटर सही नहीं चल रहा, तो यहाँ कौन चेक करेगा कि सही चल रहा है कि नहीं चल रहा? यानी थर्ड पार्टी होना बहुत ज़रूरी है। और हम तो बिहार सरकार से मांग भी करेंगे कि थर्ड पार्टी होना चाहिए, या तो कोई कमेटी जो है उसका गठन किया जाए ताकि इन सारी चीज़ों का निपटारा हो सके और ग्राहकों को संतुष्ट किया जाए। और इसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं है, आप कौन से दर से बिजली जा रहा है, कट रहा है, कहाँ खर्च हो रहा है, इसमें जो है कोई चीज़ जो है ब्यौरा जो है ये नहीं देती है। बिजली अगर ख़त्म भी होने लगता है तो भी अलर्ट मैसेज नहीं आता कि आपके पास जो है इतनी बिजली बची है, आप इस हिसाब से खर्च कर सकते हैं। अभी कल ही हमने देखा कि माननीय विभाग के मंत्री ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बोला कि जो है और जल्दी जल्दी लगवाएंगे, दो करोड़ जो बचा हुआ है।
पिछले महीने तक तो शायद उनके गांव तक ही नहीं लगा था, उनके घर में ही नहीं लगा था, जो मीटर की बात है। खैर, जब 50 लाख लोगों को ये संतुष्ट नहीं कर पा रहे हैं मंत्री, तो 2 करोड़ लोगों को कैसे संतुष्ट करेंगे? और जो टेक्ना टेक्निकल चीज़ें हैं, जो शिकायतें आ रही हैं, उसका निष्पादन क्यों नहीं किया जा रहा? लोगों की शिकायतों को क्यों नहीं सुना जा रहा? अब मोबाइल फ़ोन का जिक्र कर रहे थे कि मोबाइल में भी लोग प्रीपेड कर लेता है। हम ये बताना चाहते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है आपका, वो पूरी तरीके से पुराना हो चुका है, रद्दी हो चुका है, और आपने जो है टू जी जो है मीटर लगा दिया है। इलेक्ट्रिसिटी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है आउटडेटेड हो चुका है और आप टू जी मीटर लगा रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी इंफ्रास्ट्रक्चर के मायने जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स आते हैं, वायर आता है, लाइंस आते हैं, या ट्रांसमिशन या डिस्ट्रीब्यूशन एंटिटीज़ होते हैं, वो पूरी तरीके से बिहार में आउटडेटेड है और आप जो है टू जी जो है मीटर लगा दिए हैं। और मोबाइल फ़ोन की जहाँ तक बात वो करते हैं, तो आप सब लोगों को पता है कि लगभग जो है सात करोड़ जो है मोबाइल के लोग यूज़र्स हैं और चार करोड़ से भी ज़्यादा लोग जो है डेटा यूज़ करते हैं। आप डेटा जब प्रीपेड रिचार्ज करते हैं तो आपको पूरी सूचना आती है, आपने इतना का रिचार्ज किया, आपका डेटा कहाँ कहाँ कंजम्पशन हुआ, कहाँ कहाँ खर्च हुआ, कितना आपका बैलेंस बचा है, अलर्ट मैसेज आता है आपको। देखिएगा, कोई भी डेटा यूज़र जो है या मोबाइल यूज़र, उनको शिकायतें नहीं आती हैं, लेकिन जो स्मार्ट मीटर, जो चीटर मीटर है, जो इलेक्ट्रिसिटी वाला, उसकी शिकायतें क्यों आ रही हैं? ये जो है हम लोगों को सोचने की ज़रूरत है। तो आज हम ये ज़रूर कहना चाहेंगे कि यूज़र इंटरफेस और जो सिस्टम है वो बहुत धीमा है इनका, इस वजह से लोग जो है अभी काफ़ी परेशान चल रहे हैं और इसका हम लोग सब लोग जो है मिल करके हम लोग जो है विरोध करने का काम करेंगे। जनता की लड़ाई को, जनता की आवाज़ को हम लोग मजबूत करेंगे और जो जनता का अधिकार है कि भाई बिजली के बिल जो है ठीक हों, जितना इस्तेमाल किया जाए उतना ही मिले, ये बात हम कहना चाहते हैं। जब स्मार्ट मीटर लग रहा था तो किसी भी विपक्ष के लोगों ने, हम लोगों ने विरोध नहीं किया था, लेकिन अब जब शिकायतें आ रही हैं तो इस चीज़ को देखना पड़ेगा। और जब शिकायतें आ रही हैं तो शिकायतों को दूर भी करना सरकार की जवाबदेही बनती है। तो सरकार के लोग बताएं कि भाई 20 साल में 3 बार जो है मीटर क्यों चेंज कराया, आपका इलेक्ट्रिकल जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो पूरा आउटडेटेड हो चुका है और आप जो है टू जी आप ले आए हैं, कोई आपका अलर्ट मैसेज नहीं, कोई आपका ट्रांसपेरेंसी इसमें नहीं आता कि कितना कहाँ खर्च हो रहा है, बहुत तेज़ भागना। और थर्ड पार्टी जो है क्यों नहीं है ताकि इस चीज़ को इवाल्यूएट करे, चेक करे क्या सही है क्या गलत है, इसको जो है निष्पादन करे। इसके लिए थर्ड पार्टी कमेटी वगैरह जो है वो बननी चाहिए। तो इसलिए हमको लगा कि आप लोगों के बीच आकर के फेसबुक लाइव करके अपनी बातों को जो है आपके बीच में हम लोग रखें। तो आज आप लोगों से इतना ज़रूर कहेंगे कि राष्ट्रीय जनता दल आप लोगों की आवाज़ उठा रहा है और आप सब लोगों का भी समर्थन जो है राष्ट्रीय जनता दल को इस मुद्दे पे मिलना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सब।